प्यारे बच्चो आज की इस वीडियो में हम NCRD क्लास 6 का चैप्टर नमबर 2 जिसका नाम होल नमबर है कि एक्सरसाइज 2.1 को सौल करेंगे एक्सरसाइज को सौल करने से पहले हम दो इंपोर्डेंट डेफिनिशन के बारे में जानते हैं फर्स्ट है नेचरल नमबर नेचरल नमबर किसे कहते हैं काउंटिंग नमबर आर कॉल्ड नेचरल नमबर means ऐसे नमबर जहां से हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं उनको हम नेचरल नमबर कहते हैं तो काउंटिंग हम कहां से स्टार्ट करते हैं वन से तो फॉर एक्जाम्पल 1, 2, 3, 4, 5, and so on 1 से स्टार्ट होकर जितने भी नमबर आते हैं वह सभी नमबर कैसे हैं नेचरल नमबर हैं तो यहां पर स्मॉलेस्ट नेचरल नमबर यही हमसे पूछा जाएं तो वह क्या है वन स्मॉलेस्ट नेचरल नमबर क्या है वन और यही पर हमसे पूछा जाएं लार्जेस्ट नेचरल नमबर क्या होगा लार्जेस्ट नेचरल नमबर तो वो होगा आपका इन्फिनाइट क्योंकि नमबर्स कभी फिनिस नहीं होते इसेद इसेद अवोल नमबर्स नेचरल इसेद आपक आपके लिए आपके ओर लिए ओर दॉब आपके लिए आपके नेचुरल नमबर विल जीरो means यदि सभी नेचुरल नमबर के साथ जीरो को इंक्लूड कर दिया जाए तो वो क्या बन जाते हैं होल नमबर for example जीरो वन टू थ्री फोर फाइव और जीरो यहाँ पर सभी नेचुरल नमबर के साथ हमने जीरो को इंक्लूड कर दिया है तो यह क्या बन गए आपके होल नमबर यदि हमसे smallest होल नमबर पूछा जाता है तो क्या है जीरो smallest होल नमबर जीरो लाइश्ट होल नमबर इंफिनाइट विकॉस नमबर नमबर का कभी एंड नहीं होता है एक्सरसाइज 2.1 का क्वेशन नमबर वन है राइट दा नेक्स्ट थ्री नेच्रल नमबर आफ्टर 10,999 मीन्स इस क्वेशन में हमें 10,999 के बाद आगे आने वाले थ्री नेच्रल नमबर लिखने है फॉर एक्जाम्पल यदि हम एक्जाम्पल के तौर पर लेते हैं 6 के आगे के थ्री नेच्रल नमबर लिखिए तो 6 का आगे के थ्री नेच्रल नमबर होंगे 7 8 9 इसी तरीके से यदि हम 12 के आगे के थ्री नेच्रल नमबर लिखते हैं तो क्या होंगे 13 14 15 यदि हम ध्यान से देखें तो हमने क्या किया है 1 एड कर दिया है प्लस 1 फिर इसमें भी प्लस 1 किया ऐसे ही 12 से जब 13 पे गए तो यहां प्लस 1 हुआ 13 से 14 पे गए तो यहां भी प्लस 1 हुआ 14 से 15 पे आए तो यहां भी प्लस 1 हुआ इसी तरीके से 10,999 के आगे के 3 नेच्रल नमबर राइट डाउन करने के लिए उसमें 1 प्लस कर देंगे 10,999 प्लस 1 यदि इसमें 1 प्लस करेंगे तो प्लस करने के बाद नमबर आएगा आपका 11,000 अब नेच्ट नमबर निकालने के लिए 11,000 में 1 प्लस कर दीजे तो यहां पर हो गया 11,000 1 नेच्ट नमबर निकालने के लिए 11,000 1 में 1 को एड़ कर दीजे तो यहां पर नेच्ट नमबर आ गया 11,000 2 तो आंसर क्या हो गया आपका आंसर हो गया 11,000 नेच्ट 11,001 नेच्ट 11,002 2 कोश्चन नमबर 2 इज राइट दा थ्री होल नमबर्स ओकरिंग जस्ट बिफोर 10,001 इस कौश्चन में हमें 10,001 से पहले के 3 होल नमबर राइट डाउन करने है फ़र एग्जम्पल यदि हम 10 से पहले के 3 होल नमबर्स राइट डाउन करते हैं तो क्या होंगे 10 10 से पहले क्या आता है 9 9 से पहले 8 8 से भी पहले क्या आएगा 7 तो हम यहाँ ध्यान से देखेंगे 10 में से यदि हम 1 को माइनस कर देंगे तो क्या आएगा 9 ऐसे ही 9 में से यदि 1 माइनस करेंगे तो क्या हैगा 8 8 में से 1 माइनस करेंगे तो क्या हैगा 7 तो क्या होगे 10 से पहले के 3 whole नमबर होगे कौन-कौन से होगे 9, 8, 7 इसी तरीके से 10,001 में से हम 1 माइनस करेंगे 10,000 1 में से यदि 1 को माइनस कर दिया तो क्या आ गया 10,000 अब 10,000 में फिर 1 माइनस कर दिजिए और 10,000 में से 1 माइनस करेंगे तो क्या हैगा 9,000 9,999 9,999 में से फिर 1 माइनस कर दिजिए अब क्या आज़र आएगा 9,998 तो आज़र है 1 माइनस कर से अब 10,000 9,999 999, next 9998, question number 3 is, which is the smallest whole number, smallest whole number कौन सा होता है, यह हमें बताना है, जैसा कि हमने आपको डेफिनिशन में बताया था, smallest whole number होता है, आपका जीरो और largest whole number होता है, आपका इंफिनाइट, question number 4 है, how many whole numbers are there between 32 and 53, means, 32 और 53 के बीच में कितने whole numbers हैं, इसको हमें find करना है, question को solve करने से पहले, हम इसको example के थुरू समझते हैं, यदि हमें 4 और 6 के बीच के number find करने हैं, तो कितने number आएंगे, 4 और 6 के बीच में क्या आएगा, only one number, वो होगा, 5, अब निकालेंगे कैसे, 6 मेंसे 4 को minus कर देंगे, 6 मेंसे 4 को minus किया, तो क्या आया, number आगे 2, फिर इस मेंसे हम 1 minus कर देंगे, तो answer कितना आगया, one number, means 4 और 6 के बीच में केवल एक ही number आएगा, इसको थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं, यदि हमने number ले लिया, 2 से 10, 2 और 10 के बीच में कितने number आएंगे, यह हमें find करना है, तो simple सा वही method है, larger number मेंसे smaller number को minus करेंगे, 10 minus 2, number हो गए 8, फिर 8 मेंसे 1 minus कर देंगे, तो answer आएगा 7 number, 2 और 10 के बीच में कितने number आएंगे, 7 numbers आएंगे, देखते हैं, 2 के बाद क्या आएगा, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, count करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 2 और 10 के बीच में कितने numbers होंगे, 7, इसी तरीके से इस question को solve करेंगे, 53 मेंसे जो larger number है, उसमें से minus कर देंगे, smaller number, means 32 को, 3 मेंसे 2 गया 1, 5 मेंस 3 गया 2, आंसर आगे है 21, इसमें से फिर 1 मैनस करेंगे, 1 मेंसे 1 गया 0 and 2, 53 और 32 के बीच में, जो whole number होंगे, वो होंगे आपके 20, तो आंसर के आओगे आपका 20, आज की इस वीडियो में हमने question number 1 से लेकर 4 तक solve किया है, question number 5 से लेकर 8 तक अब हम next वीडियो में solve करेंगे, thank you, झाल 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 के लेंगे,qué वैनस एमें ब मेंसे बिलाने मेंजा हैं, किब अूस्वाइकर झाल झाल कुछ करेंगे, ऱके रमिंगे हैं, कि लेके बाफ़ झाल झाल – भावे का झाल – बाचल, दो kick-स-दोस्थे fans एनिता,